बॉद पैपत नेशनल हाईवे 730 के कतरा बाइपास के पास हुआ बड़ा हार्शा बुलेरू सवार आधा दर्जन सहधिक लोग हुए गायर। मादन थाना सरा उसी इलाके कमाने। कैसे हुआ है। किसको बचाने चक्त करने। बहराई जिले के मटेरा था नहां छेट इलाके से। कुछ लोग दवा कराने बुलेरो को बुक कराकर गोरख पुल जा रहे थे। जब वो निशनल हाईवे 730 के बौध परिपत पर कट्रा बैपास के पास पहुँचे तब ही सामने से आ रही बाइक सवार को बचाने के चक्कर में। बुलेरो चालक ने अपना नियंतर्ण खो दिया और बुलेरो वाहन खाई में पलट गई। सूचना पाकर मोगे पर पहुँची 108 की टीम में सभी घायलों को इकवना समदा 108 सकेन पहुचाया जहां पर डाक्टरों ने प्रात्मे को उप्चार के बाद तीन की हालत गंबिर बताते को जिलास बताल बहराई से फर गिया। मादन थाना स्राउस्ती इलाके के कट्रा बाइपास का पुरवा किया जहां पर सुबह सबेरे लवक तीन बजे यह घटना सामने गटी जब कुछ लोग बहराई जनपत के मटेरा इलाके से दवा उप्चार के लिए गोरफ पुजा रहते तभी कट्रा बाइपास के पास बा केरो अनियंतित को पर खाई में पलट गई यहां पर चालक समेथ छे लोग चोटिल हुए हाला की तीन की हालत जंप्री बताई जा रही है और सभी को एकवना से जिलास पर तल बहराई स्री फर्किया लिया है कट्रा बाइपास के पास का यह वाक्या जहां पर कि घतना सामने आई और बुलेरो सवार कि सभी को चोटे आएंगा कि सबसे तेज़ खबर स्रावस्ती चैनल पर आप देख पा रहे हैं स्रावस्ती जनपत के महत्पुनवा अहम खबर आपकी इस्कीन पर कि एकवना बल रामपुर मार के कट्रा बैपास के पास का हाथसा जहां पर अनियंतित रोकर बुलेरो खाई में पलती हैं तस्वीरें आपके इसकीन पर कि इस हाथसे में छे लोग घाल बताए जा रहे हैं वहीं तीन की हाल अपना जुब बताए जा रही हैं कि अ कि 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 अ क